Hey guys, welcome to Apna Campus. मैं हूं pushpendra yadav। दोस्तों, Uttar Pradesh combined entrance test 2021 यानी कि UPCET 2021 का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑफिशियली रिलीज कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको उसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, जब आप फॉर्म को फिल कर रहे हो उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, सारी चीज़ें दोस्तों मैं आप लोगों को आज डिटेल में बताने वाला हूं। साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक फॉर्म फिल करके भी दिखाऊंगा प्रैक्टिकली कि फॉर्म फिल कैसे करना है, कहां पे क्या डिटेल्स फिल करनी है, कैसे फिल करना है, सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा, प्रैक्टिकली करके भी दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना ताकि जब आप लोग फॉर्म फिल करने लगे तब उस समय आपको कोई दिक्कत ना आए और आपके फॉर्म में कोई गलती ना हो और आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली एक्सेप्ट हो जाए। अगर आप फॉर्म में गलती कर देते हैं तो इस केस में आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा, इसलिए प्लीज़ कोई गलती मत करना, वीडियो को पूरा देखिए और इसके हिसाब से ही अपना फॉर्म फिल करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले तो आपको आ जाना होगा UPCET 2021 की वेबसाइट पर। दोस्तों इस बार ये वाला जो एग्जाम है आपका ये एनटीए कंडक्ट करा रहा है और ये इसकी वेबसाइट है U P C E T dot N T A dot N I C dot in. इसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आ जाएंगे जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। और ये वेबसाइट दोस्तों कुछ इस तरह से दिखती है, आप लोग यहाँ स्क्रीन पर देख लीजिए, कुछ ऐसी वेबसाइट है, ठीक है। और ये जो फॉर्म है, फॉर्म को फिल करने की लास्ट डेट दोस्तों 30 अप्रैल है, यानी कि पूरा एक महीना आपके पास है। लेकिन फॉर्म आप जल्दी भर लीजिएगा क्योंकि लास्ट डेट पे फिर वही है कि साइट ढंग से काम नहीं करती और उसमें आपको प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है। तो ये वेबसाइट है जहाँ से आपको फॉर्म फिल करना है। जब आप इसमें नीचे आ जाओगे एकदम, तो नीचे आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो ये मिलेगा UPCET 2021 for UG और एक मिलेगा PG। तो अगर आपको यूजी के कोर्सेज में एडमिशन लेना है तो आप यूजी वाले पे जाओगे, अगर आपको पीजी में एडमिशन लेना है तो आप पीजी वाले पे जाओगे। तो दोनों का प्रोसीजर सेम है। मैं आपको यहाँ पे यूजी का करके दिखा देता हूँ। दोस्तों यूजी पे क्लिक करते ही हमारे सामने ये पेज आ गया। अगर आप पीजी पे क्लिक करते तब भी आपके सामने कुछ ऐसा ही पेज आता, बस वो खाली पीजी के लिए होता। अब यहाँ पर देखिए साइड में लिखा हुआ है न्यू रजिस्ट्रेशन, ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पे आपको क्लिक कर देना। दोस्तों न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको बोल रहा है इन्फॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करने के लिए, इसको डाउनलोड कर लेना, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और हाँ, मैं आप लोगों के बाद और बता दूं कि इसमें आपको जिस कोर्स में एडमिशन ले रहे हो कॉमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि उस एक पर्टिकुलर कोर्स पर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आप सभी लोग अपने अपने कोर्स बता देना जिस पे आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, जिसके लिए आप लोग अप्लाई कर रहे हो, ताकि आगे आने वाले दिनों में मैं उस पर वीडियो बनाऊँ, एक डिटेल वीडियो, ठीक है। तो और आपको अभी जानना है उसके बारे में तो आप यहाँ से पढ़ सकते हो, बाकी मैं वीडियो भी बना दूंगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे नीचे आना, नीचे आने के बाद जब पूरा पढ़ लेना एक बार, वैसे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, और बाकी चीज़ें मैं आपको वीडियो में आगे बता भी दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आए, सबसे नीचे यहाँ पे लिखा है I have downloaded downloaded information bulletin, इस पर आपको टिक कर देना है। और नीचे लिखा है क्लिक here to proceed, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपके सामने फर्स्ट ऑप्शन आ गया है रजिस्ट्रेशन करने का। सबसे ऊपर दोस्तों आपको अपना नाम डालना है, नीचे father's name, mother's name, date of birth, gender, identity type.
उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पे जो आइडेंटिटी टाइप सेलेक्ट किया, मान लो आपने अपने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया तो नीचे आपको आधार नंबर डालना होगा। तो जो भी चीज़ आप सेलेक्ट करोगे उसका यहाँ पे आपको नंबर डालना होगा, ठीक है। फिर नीचे आपको यहाँ पे एड्रेस डालना है। एड्रेस में आपकी लोकेलिटी क्या है, सिटी या टाउन या विलेज आपका जो भी है, आप किस कंट्री से हैं, स्टेट आपका क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, पिन कोड क्या है, आपका कोई लैंडलाइन या एसटीडी नंबर है तो आपको वहाँ पे यो देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको यहाँ पे ईमेल डालना है, मोबाइल नंबर डालना है। इतना करने के बाद आपका ये एड्रेस हो गया। अब नीचे आएगा परमानेंट एड्रेस। अगर दोनों एड्रेस सेम है तो आप इस पर टिक कर देना, ये ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस अलग है तो आप इस पर अलग एड्रेस आपका जो है वो फिल कर लेना। इतना करने के बाद अब आपको यहाँ पे बोलेगा एक पासवर्ड चूज़ करने के लिए। आपको यहाँ पे एक अपना पासवर्ड क्रिएट करना है। दोस्तों पासवर्ड जो होगा वो आठ अंकों से लेकर तेरह अंकों के बीच में होना चाहिए। पासवर्ड में एक अपर केस होगा, मतलब एक कैपिटल लेटर होगा, एक स्मॉल लेटर होगा, एक न्यूमेरिक वैल्यू होगी और एक ये सिंबल स्पेशल करेक्टर जो होते हैं हैच का, एट the rate, ये सारे जो सिंबल्स आपको दिख रहे हैं इनमें से कुछ होना चाहिए, ठीक है। फिर नीचे पासवर्ड को कंफर्म करना है, एक सिक्योरिटी क्वेश्चन डालना है, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन है, कुछ भी सिलेक्ट कर लेना। फिर नीचे आपको यहाँ पे बोल रहा है सिक्योरिटी आंसर डाल दो उसका। फिर यहाँ सिक्योरिटी पिन, ये जो नीचे आपको दिख रहा है ना four six five R K one, ऐसे आपके में भी कुछ दिखेगा तो वो यहाँ पे फिल कर देना है। और सब कुछ फिल करने के बाद एक बार चेक कर लेना और चेक करने के बाद जो नीचे यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है सबमिट आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इतना करने के बाद अब आपको ये बोलेगा रिव्यू करने के लिए कि आपने जो डिटेल डाली वो सही है नहीं, तो इसको एक बार आप चेक कर लेना है सारी डिटेल को। अगर सारी डिटेल सही है तो यहाँ पे जो लिखा है ना माई नेम, फादर्स नेम, जो भी लिखा हुआ है, आप इसको एक बार टिक कर देना कि आपने जो डिटेल्स भरी है सब सही है नहीं, इसको एक बार सारी टिक कर देना सारी, सारी चीज़ों को। इस पर टिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे लिखा हुआ मिलेगा I agree, इस पर आपको टिक कर देना है। और इसके जस्ट नीचे दोस्तों दो ऑप्शन है, एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म, अगर कोई गलती लगती है तभी भी आप एडिट कर सकते हो, अगर फिर भी सही लग रहा है आपको एक बार चेक करने के बाद तो यहाँ पे फाइनल कर देना। मैं यहाँ पे फाइनल कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग प्लीज़ एक बार जरूर चेक कर लेना। दोस्तों इतना करने के बाद आपके सामने ये न्यू पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर देखिए हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है कंप्लीट हो चुका है। अब आगे हमें एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, पेमेंट करना है, ये तीन ऑप्शन बाकी हैं, ठीक है। तो इसके लिए नीचे आना, नीचे आने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है ना कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा जहाँ पे अब आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म पूरा करना है। तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें तो पहले से फिल करी हुई हैं, जो हमने पहले फिल की है तो वो तो फिल है, लेकिन कुछ चीज़ें हमें और फिल करनी है, तो जो फिल करना है मैं आपको वो बताता हूँ। दोस्तों नीचे की साइड यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा नेशनलिटी आपसे पूछी गई है, पेरेंट डोमिसाइल पूछा गया है, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन आपने जो पास किया वो पूछा गया है, ठीक है, और कॉलेज का पूछा गया है, कैटेगरी आपकी क्या है, सब कैटेगरी डिफेंस से आते हैं नहीं आते, रूरल वेटेज क्लेम्ड अगर आपका कोई है तो वो, ठीक है, ये सब कुछ आपको सिलेक्ट करना है। दोस्तों नीचे यहाँ पे अब पूछा गया है अप्लाइंग फॉर, तो यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा है अप्लाई फॉर यूजी, आप यूजी कोर्स के लिए कर रहे हो, ठीक है। अब क्वालिफाइंग एग्जाम आपने क्या क्वालिफाई किया है, आप ट्वेल्थ पास आउट हैं, इंटरमीडिएट या कोई इक्विवेलेंट है, आपने डिप्लोमा कर रखा है इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में, डिप्लोमा फार्मेसी में कर रखा है, या आपने बीएससी कर रखी है, ग्रेजुएट हो मैथ के साथ, तो जो भी आपने किया हुआ मान लो मैं यहाँ पे ट्वेल्थ कर देता हूँ। अब नीचे यहाँ से आपसे पूछा गया है एंट्रेंस एग्जाम सिटी, तो यहाँ पे आपको एंट्रेंस एग्जाम की सिटी बतानी है। यहाँ पे दोस्तों चार ऑप्शन आपसे पूछे गए हैं, चार अलग अलग सिटी आपको यहाँ पे चूज़ करनी है।
तो जो भी आपके पास पड़ता हो आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद अब नीचे आपको अपनी एजुकेशन डिटेल फिल करना है। सबसे पहले पूछा गया है पास स्टेटस, आप पास हो या नहीं, तो यहाँ पे पास है आप या अपीयरिंग है, जो भी आप हैं कर देना। फिर ईयर ऑफ पासिंग, अगर आप पास हो तो किस ईयर में आपने पास किया है, आपका कोर्स या स्ट्रीम का नाम नाम क्या था वो आपको यहाँ पे बता देना है, ठीक है, आपने जिस जैसे भी पास किया हुआ हो। नीचे आपके आपका बोर्ड का नाम पूछा गया है, यूनिवर्सिटी का नाम पूछा गया है, रिजल्ट मोड आपका क्या था, परसेंटेज थी या सीजीपीए, ठीक है, तो आप वो कर देना। ऊपर पूछा गया है ईयर ऑफ पासिंग, यहाँ पे टोटल मार्क्स, अगर सीजीपीए डालते तो उसका सीजीपीए आपसे पूछा जाता। इसके बाद नीचे की साइड आपसे पूछा गया है कि आपने इनमें से कौन सा सब्जेक्ट अपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ था, आपको उस पर टिक कर देना है। उसके बाद नीचे आपसे पूछा गया है seeking admission and course applied for, आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे फर्स्ट ईयर है उस पर टिक कर देना है आपको, ठीक है। अब फर्स्ट ईयर में फिर ये सारे नीचे कोर्सेज दिए गए हैं, आप इनमें से किस कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पर आपको टिक करना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं कर देता हूँ बीबीए के लिए, यहाँ पे नीचे पिन डाला और अब हम इसको कर देंगे सबमिट। अब यहाँ पे बोलेगा रिव्यू करने के लिए कि ठीक है, तो इसको आप क्लोज कर दीजिए और सारी डिटेल जो भी आपने फिल करी उसके ऊपर चेक कर लेना। अगर डिटेल सही है तो फिर आप आगे बढ़ोगे, अगर नहीं सही तो एक बार उसे एडिट कर लेना। नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है एडिट का, आप एडिट कर लेना, ठीक है। अगर सब कुछ सही है तो यहाँ पे देखिए ऊपर जो लिखा है पार्टिकुलर चेक लिस्ट वेरीफाइड, ये दिख रहा है इधर, इन सब पे आपको टिक कर देना होगा। सब पे टिक करने के बाद नीचे लिखा हुआ है I agree, इस पर क्लिक करना और फाइनल सबमिट लिखा है, इस पर क्लिक करके सबमिट कर देना। लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ प्लीज़ एक बार जरूर चेक कर लेना अपनी डिटेल्स, ठीक है, ताकि कुछ गलती ना हो जाए। फिर बोल रहा है कंफर्म करने के लिए, मैं इसको कंफर्म कर दे रहा हूँ, लेकिन आप लोग चेक जरूर कर लेना, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि ये ज़रूरी है, ठीक है। तो अब हमारे दो स्टेप हो चुके हैं, रजिस्ट्रेशन फॉर्म हमने फिल कर लिया, एप्लीकेशन फॉर्म हमने कंप्लीट कर लिया। अब थर्ड स्टेप है अपलोड डॉक्यूमेंट्स, तो इस पर अब हमें नीचे आना है। नीचे अब अगर आपको कोई लगता है कोई गलती तब अभी एडिट कर सकते हो। मैं यहाँ पे आगे जा रहा हूँ अपलोड इमेजेस के ऑप्शन पे। यहाँ पे दोस्तों आपको अपनी फ़ोटोज़ अपलोड करनी है, फ़ोटो और, और सिग्नेचर, फ़ोटो सिग्नेचर दोनों दोस्तों जेपीजी फॉर्मेट में होगा। इसका जो मिनिमम साइज है फ़ोटो का वो 10 केबी से 200 केबी के बीच में होना चाहिए, सिग्नेचर का 4 केबी से 30 केबी के बीच में होना चाहिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पे फाइल चूज़ कर लेनी है और लास्ट में यहाँ पे जो लिखा है सबमिट एंड प्रीव्यू, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा।
इतना करने के बाद दोस्तों अब आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है और अब आगे आपको पेमेंट करना है। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है पे करने के लिए, इस पर आपको जाके आप, आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस का पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपको टिक कर देना है पेमेंट के लिए और जो लिखा हुआ है पेमेंट, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अब इस तरह से दोस्तों आप लोग अपना पेमेंट कर सकते हैं और अगर आपकी कोई डिटेल अगर गलत लगती है तो उसको अभी भी आप ठीक कर सकते हैं। लेकिन जब आपने अगर एक बार उसको सबमिट कर दिया तो उसके बाद फिर दोस्तों आप लोग अभी अपनी कोई डिटेल ठीक नहीं कर पाएंगे, फिर आपको वेट करना पड़ेगा करेक्शन का। तो जब करेक्शन स्टार्ट होगी तब आप लोग करेक्शन कर पाएंगे। लेकिन मैं आप लोगों को बोलूँगा कि प्लीज़ अभी ही फॉर्म को ठीक से भरना, ताकि बाद में आपको ही कोई समस्या ना आए। ठीक है, तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन। I hope आप लोगों को सारी बातें समझ में आ गई होंगी। तो इसी के साथ वीडियो को भी ख़त्म करता हूँ। अगर वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आने वाले समय में आपको UPCET से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, अपडेट सब कुछ आपको चैनल पे मिलेगा। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं नई वीडियो में।